भाजपा नेता उपेन जी हमारे साथ इस समय मौजूद हैं। उपेन जी, आपने एक लंबा संघर्ष युवाओं के लिए करा है, छात्रों के लिए करा है, बेरोज़गारों के लिए करा है और आज अगर हम बात करें वर्तमान परिदृश्य में तो कहीं ना कहीं विपक्ष न सिर्फ राजस्थान की विधानसभा में बल्कि संसद में भी केंद्र सरकार को और राजस्थान में मौजूदा सरकार को घेर रहा है युवाओं और छात्रों को लेकर।
मैं सीधा ये कहना चाहूँगा, ये वो जब इनके कांग्रेस के नेता पेपर बेच रहे थे और जब ईडी उनको पकड़, उनके जब उनकी जांच करने आ रही थी तो ईडी के खिलाफ धरना दे रहे थे, यानी कि युवाओं के सपनों को बेचने वाले गुनहगारों के पक्ष में वो बोल रहे थे। इनको शर्म आनी चाहिए। जब किसान का, आम आदमी का बेटा और बेटी के सपनों को बेचा जा रहा था, एक आवाज़ नहीं निकल रही थी और विपक्ष में आके चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं। और रही बात बिजली की बात करते हैं, पाँच साल में एक प्लांट नहीं लगाए इन लोगों ने, कुछ किया नहीं। कम से कम मुख्यमंत्री जी खुद धरातल पर उतर कर एक जनता के लिए कम से कम एक राहत देने का काम कर रहे हैं, तो इनमें दम हो तो मैं संघर्ष के मैदान में था, जब ये लोग बोल नहीं पा रहे थे, जब लोग ये दुबक के बैठ गए थे, तब ये लोग कहाँ चले गए थे? करवाते जांच, क्यों बार बार चिल्ला रहे थे? और अब जांच होगी ना, ये बड़े बड़े नप जाएंगे। इनको पता, पूरे राजस्थान को पता है कि पेपर लीक माफिया सरकार थी इनकी, युवाओं के सपनों को बेचने का काम किया था। जांच भी होगी तो कई लोग जेल के अंदर जाएंगे। भजनलाल जी ने, जो यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने साफ शब्दों में कह दिया है कि वो युवाओं के सपनों को बेचने वालों को नहीं बख्शेंगे। कार्रवाई की है, एक सौ दस से ज़्यादा अपराधी को जेल में डाला है और वही एस ओ जी, वही ए, एस, जो एस I T का गठन किया है, वही पुलिस है।
विपक्ष लगातार ये आरोप लगा रहा है कि मौजूदा भजनलाल सरकार ने अपनी तरफ से कोई योजना लागू नहीं करी, ये कांग्रेस की ही योजना को नए बॉक्स में लाके पेश कर रहे हैं।
तो उनकी तो पेपर लीक करने की योजना थी, उसको कैसे लागू कर देंगे? योजना तो बीजेपी की अलग होगी ना, पेपर लीक माफिया को जेल में डालने की योजना है, वो डाल रहे हैं, इसमें बड़े बड़े नेता हैं, उनको भी डालेंगे। तो हमारी योजना में, बीजेपी की योजना में, कांग्रेस की योजना में फ़र्क है। वो पेपर लीक करते हैं, हम पेपर लीक को बंद करा के युवाओं को राहत देते हैं, तो उनकी योजनाओं को कैसे लागू करेंगे? उन्होंने तो बहुत दुखी किया, परेशान किया। आज जिस प्रकार भ्रष्टाचार की चरम सीमा है, मैं शाहपुरा विधानसभा क्षेत्र से हूँ और नगर पालिका में इतना भ्रष्टाचार है, सड़क नहीं बनी और सड़क के पैसे उठा के खा गए। हालांकि वो जेल में जाएंगे, जांच होगी। तो इनके जो पाँच साल के कार्यकाल में इतना भ्रष्टाचार हुआ, इतना भ्रष्टाचार हुआ है, जांच होगी तो कई लोग जेल के अंदर जाते नजर आएंगे।
ये थे हमारे साथ उपेन यादव जी। इनका साफ तौर पर कहना है कि विपक्ष जिस प्रकार से हल्ला मचा रहा है वो कहीं ना कहीं वो इस बात से खींच रहा है कि मौजूदा भजनलाल सरकार कैसे युवाओं के हितों के लिए, महिलाओं के हितों के लिए, गरीबों के हितों के लिए काम कर रही है। और जिस प्रकार से तमाम आरोप प्रत्यारोप जो विपक्ष के द्वारा लगाए जा रहे हैं, भले ही वो बिजली को लेकर हो, पानी को लेकर हो या युवाओं के साथ किए गए धोखे को लेकर हो, उपेन यादव का साफ तौर पर कहना है कि धोखा तो पुरानी कांग्रेस सरकार ने युवाओं के साथ किया था, पेपर लीक करा कर किया था और आज मौजूदा सरकार युवाओं के, महिलाओं के, किसानों के, गरीबों के सपनों को साकार करने का काम कर रही है, जो आगे भी यथावत जारी रहेगा। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।